तो देख सकते हैं यह लाए आपको देखाते थे हैं फिर से कामल के वीडियो लेगे चलाए हो तो आज हम एक चीज़ बनाएंगे वह वीडियो को फूल देखना तो चलिए वीडियो की ताज हमारे इस वीडियो में जो कॉंपोनल चाहिए वह आपको दिखा देते हम सबसे पहले बोर्ट चाहिए इसके बाद हिट सिंग इसके बाद कोईल दो कोईल चाहिए एक LED लाइट और एक हंडिट के रेश्टर और एक सुई तो सबसे चाहिए हम इसको इसका अंदर बैठा देते हैं इस तरीके से दूसरा क यह मैं बता देते हैं इसके लाड गंसर बटू करिया है अजिए लगके भी incidents ल कיתי इस तरीके से इसको इस प्रूप के मदर से हम है टर्च कर देंगे तो हम इसको हमने कार्ट लिया है एक स्वीस के लिए और एक एलेडी के लाई तो साथ आशिबल एलेडी लाइट को लागा देखा है हम जटके लिष्टेश के साथ में है तो हम स्वीस के साथ में वायर अटच कर देते हैं है अच्छ बाइब इसके लिए अच्छ हो गया है इसके लाग दोनों पर्ल की एक एक वैल लेकर लागा ताल लेकर हो खेना करने लिए अच्छ हाँ है लुटूलम। लुट लुटा सीरी थमा Concept लुटूल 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 लुटू इस घड़ी क्लिक है खुआल को फुआल के शुल कर जाना है इस तरीकिसे, इस उन फर्ट दिमयाम कि वार्ट इस्ट यंदर, इस्ट इस्ट आओने का लेते इस्ट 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 इन का लेते इस्ट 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 खब सकते हम इस सुईसमे लगाइण बहुर कैसे उपलिक लगाइण कि इस कोईल के वायर में घुशाएंगे तरीकिसे अटाच कर देंगे देने के बाद इसका हम सोल्डिकाने से सोल्ड कर देंगे तरीप लेके इस जोईन को हम कि इस तरीके के जाने कर देंगे हमारा पोसेस को कुप्रेट हो चुका है हम इसको सेट कर लेते हैं पीरप को देखाने हो हमारा एलेडी हीट सिंग रिमूवर हमारा कंप्रेट हो चुका है अब इसको हम चेक करेंगे तो सबसे पहले इसको ऐसी में बुलागा कर देते हैं इसके बाद आफ है पर जब आफ होगा तो इसमें लाइट जालेगा अब जब आउन होगा यह लाइट आफ हो जागा हम इस तरीके से ही इसको बनाया है तो देख सकते हैं यह हीट हो रहा है आपको दिखाते थे हैं यह देखिए यह हीट हो रहा है तो आप यह रिमूब करके देखते हैं तो देख सकते हैं रिमूब हो रहा है यह भी रिमूब हो गया देख सकते हैं अलेडराइट रिमूब हो रहा है तो फेंस आप देख सकते हैं हमारा एलीडे राइट रिमूवर सोलिंग जो है ओ कम्प्रीट हो चुका है और सक्सेक्स भी हो चुका है तो मेरे चैनल पर नहीं हो तो प्लीज सबस्क्राइब कर लो और लाइक शेयर कमेंट जरूर करके जाना धन्यवाद